प्रभी येशु मसीखे मदना में आप सबको जै मसीखी प्रभु आप सबको बताई से आशेज़ दे आमीर आज हम बात करेंगे एक स्टोरी के रूप में बात करेंगे और वो ये स्टोरी होएगी वो है एक बेहन का बहाई के परति अपार प्रेम जी आपके घर में भाई भेन हैं जो आपने देखा होगा भाई भेन अक्षर आपस में लड़ते जगरते हैं मगर फिर एक होते हैं एक दूसरे के बिना रह भी नहीं सकते हैं ऐसी एक भेन की और एक भाई की कहानी में बताना चाहता हूँ यह उस समय की बात है कि जिस समय जो इस्रैली लोग थे, जो परमेशु के लोग थे, जब मिस्र के अंदर गुर्मी की इस्सिति में रहते थे, गुलाम बनकर, गुलाम का मत्लब उनको दास बना कर रखा जाता था, और उनके ओपर बहुत जिलुम करते थे, वहां का जो राजा था, वहां के जो लोग थे, जो मिस्री लोग थे, बहुत ज़ादा उनके उपर जुलुम करते थे, उनको कर्ष्ट देते थे, उनको दुख देते थे, और यहां तक इतना कर्ष्ट देते थे, कि वहां पर जो लड़के पैदा होते थे, तो उनको मार डाला परन्तु लड़की जब पैदा होती थी उसको नहीं मारते थे अब ऐसी इस्तिती में ऐसी भ्यंकर परिस्तिती में कौन पैदा हुआ मूसा पैदा हुआ जियां अब मूसा पैदा होता है अब उसकी मां जो है तीन महने तक किसी तरीके से अपने छोटे बच्चे को जो है बच के को मार डाले अब उसकी माँ बड़ी परिशान कि तीन मेहने तक अब कैसे बचा के रखें उसने क्या करा उसने कांस की जो है जो संत्या होती हैं सोटे जो होते हैं उसकी एक टोकरी बनाई उसने बहुत अच्छी टोकरी बनाई और उस टोकरी के अंदर एक महिन जो था अच् वर्दानेपुरे मिसर के अंदर नील नधी के पानी सप्लाई होता है, उस नधी के अंदर छोड़ लिया, अब वो रो रही है, अब सुचिए उस माँ पे क्या बीत रही होगी, उसकी माँ कितनी परिशान होगी, हाई मेरा बच्चा, हाई मेरा बच्चा, वो रोती जा रही, और उसने कुछ भी खाना निखाया होगा, जब उसने ये निरने लिया होगा, कि मैं अपने बच्चे को नील न दीकी, मैं जो हूँ, छोड़ दूँगी टोकरी में डालकर, सैद मेरा बच्चा बहता हुआ कहीं चला जाये, उसने टोकरी में इसलिए डाला, कि किसी की निग चाली, और इसके साथ में उसके बड़ी बहन थी, मरियम जादा बड़ी नहीं थी, चोटी बच्ची थी वो भी, अब बच्ची जो थी, ओब भी दुखी थी ये पियारा सा बहाइँ वो जा रहा है, और ये वो भी उसके पीछे पीछे चल रही है, वो भी वो बैता हुआ उ बहुत सी मुसीब्ते होती है जाड है कंकाल है पानी है कहीं पे कीचर है उसको फांती लांती और वो अपने भाहे को देखती देखती जा रही है देखती देखती जा रही है जब उसने देखा कि एक जगा पर जो है कुछ इस्त्रियां जो थी वहाँ पर एक बहुत अच्छा स कुंट जैसा बना हुआ था और इस्थान बना हुआ था और वहाँ पर राजा की जो रानिया थी और राजा के महल के जो लोग के वो महलाएं जो थी वहा नहाने आती थी तो राजा जो फिरोन था उस समय उसकी फिरोन की बेटी भीमान नहाने आई वो जब नहा रही थी अपन इस एलिया जो थी गई है उसके टोकरी को लाया है उसमें का अरे इसमें तो एक बच्चा है मगर मरियम देख रही है मरियम पास में चली गई और वो देख रही है ये बच्चा ये तो किसी इबरू का बच्चा लगता है इब्रेहनी का बच्चा है अब क्या करें तो अब जो फिरोन की बेटी थी कुछ भी हो मैं इसको पालूंगी मैं इसको इसकी माँ बनूंगी अब वो उस समय शादी शुदा नहीं थी अब उसने का दूसरी बोले तू पालेगी तो इसको दूद कहां से पिलाओगी ये तो बह रही थी उसने कहा मैं इसके लिए इंतिजाम कर दूँगी इसको दूद पिलानी का काम जो है बोले ठीक है उसको बुला करा और वो गई तोड़ थी गई खुशी-खुशी मा तेरा बच्चा मैं तुझे तेरे पास पहुचा रही हूं मैं अपने भाई को लेकर आ रही हूं मैं अपने भाई को फिर से लेकर आ उसके मा बेटी तो क्या कह रही है कैसे ला सकती बोली चल तो तू मेरे साथ चल तो वो ले गई अब फिरोन की बेटी के पास ले गई फिरोन की बेटी ने कहा तुम्हे इसको जो है मेरे लिए पालो और जब तक ये दूद पिलाना छोड परमेशा का धन्यवाद देती हूँ आशो के अब ये आशो जो थे मा के और उसकी भेन के ये आशो खुशी के आशो थे पहले दुख के आशो थे हैं वहा भेन भी रोती हुँ जा रही थी कि क्या होगा मेरे भाई का क्या होगा मगर जब उसने का ठीक है फिरोन की बेटी न और पूरी इस्रेयल प्रजा को गुलामी से निकार कर लाया तो मेरे प्यारे भायों भाई भेनों का प्यार हमेशा ऐसी बना रहना चाहिए मरियम और मुसा की तरह ताकि प्रभू आपको आशिज दे और कभी आप लोग जुदा ना हो और एक दूसरे से खासों से भाई भेन तो वह आप सब को आशिज दे आमें